नमस्कार, the Nagari news के खास कार्यक्रम चुनावी नगरी में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं साक्षी शर्मा। आज बात करेंगे उस vidhansabha सीट की जहां पर 66 साल से 4 परिवारों के बीच ही विधायकी घूमती रही है। इस दौरान congress के 9 और भाजपा के 5 विधायक रहे हैं। हम बात कर रहे हैं nawa vidhansabha सीट की। यहाँ से congress ने अपने पुराने विश्वास पात्र परिवार के सदस्य को ही टिकट दिया है, यानी mahendrachoudhary को, और bjp ने vijaysinghchoudhary को मैदान में उतार कर कट्टर मुकाबला खेल दिया है। nawa की अगर बात करें तो यहाँ पहले से ही congress के विधायक mahendrachoudhary की पैठ और वर्चस्व कायम है। यहाँ के जातिगत समीकरण देखें तो यहाँ पर लंबे वक्त से जाट बनाम जाट का मुकाबला होता रहा है। हालांकि इस क्षेत्र में कुमावत समाज भी बहुसंख्यक है, लेकिन उसके बावजूद जाटों का यहाँ खासा सियासी वर्चस्व देखने को मिलता रहा है। इसके अलावा यहाँ ब्राह्मण और ST/SC की भी खासी आबादी है, जो कि पूरे गणित को बदल सकती है। 2018 के vidhansabha chunav में एक बार फिर mahendrachoudhary और vijaysinghchoudhary आमने सामने थे। हालांकि nawa की जनता ने परिवर्तन का मन बना लिया था और इसी का नतीजा रहा कि congress के महेंद्र सिंह चौधरी को 72,168 वोटों के साथ जीत हासिल हुई, तो वहीं विजय सिंह को 69,912 वोट मिले। अब बात करें congress प्रत्याशी की तो प्रधान रहे हनुमान सिंह चौधरी के बेटे महेंद्र सिंह को congress से 1998 और 2003 में टिकट दिया गया, लेकिन वे असफल रहे। mahendrachoudhary ने अपना करियर छात्र राजनीति से शुरू किया। 2008 में विधायक बने, फिर 2018 में congress को जीत दिलाई और फिर congress के टिकट पर मैदान में है। उन्हें मुख्यमंत्री ashokgehlot के खेमे का माना जाता है। हिस्ट्री शीटर और नमक कारोबारी जयपाल पूनिया हत्याकांड में congress विधायक mahendrachoudhary के भाई समेत 5 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था। भाजपा के प्रत्याशी vijaysinghchoudhary के परिवार ने पहले 2003 और 2008 में congress से टिकट मांगी थी, लेकिन टिकट नहीं मिली। 2013 में भाजपा के टिकट पर वे विधायक बने। आपको बता दें कि उनके पिता रामेश्वर लाल 4 बार congress से विधायक चुने गए। nawa vidhansabha सीट पर जीत और हार का समीकरण रोमांचक होगा, क्योंकि वंशवाद की राजनीति इधर अपना अस्तित्व दिखा चुकी है। 4 परिवारों के बीच के संघर्ष में जनता किसको चुनेगी, ये तो देखने वाली बात होगी। अभी के लिए इतना ही। अगली बार फिर मिलेंगे और जानेंगे एक और vidhansabha सीट के समीकरण के बारे में। तब तक के लिए नमस्कार।